दृष्टि खुलना ही बहुत बड़ी बात है और दूसरा उसको समझना उससे भी बड़ी बात है।
हम्म।
जैसा कि मैंने आपको समझाया था, बताया था उस टाइम कि दृष्टि में कई बार हमारे को कई चीज़ें ऐसी दिखती हैं जो कि साधक के लिए या नॉर्मल इंसान के लिए समझना बहुत मुश्किल हो जाता है।
हम्म।
उन चीज़ों को समझने के लिए, उनको बैलेंस करने के लिए, या वो अच्छी हैं या बुरी हैं, उस चीज़ का डिसीजन लेने के लिए हमें गुरु की आवश्यकता पड़ती है, है ना, कि कहीं आप जाके कहीं फंस ना जाएं या किसी चीज़ में ट्रैप ना हो जाएं।
जी।
तो उसी तरीके से तो दृष्टि अपने आप में पूरा सब्जेक्ट है। धीरे धीरे करके वो पॉलिश होती जाती है और ज़्यादा अच्छी तरीके से आप चीज़ों को समझ पाते हैं, या आप उन पर्दों को, उन परतों को भी जान पाते हैं या उन परतों के भी बाहर जा पाते हैं, उन दीवारों को भी तोड़ पाते हैं जो आप पहले नहीं तोड़ पा रहे थे, दृष्टि के लगातार प्रयोग करने से या उसको इस्तेमाल करने से।
जी। हम्म।
तो तांत्रिक अपनी ऊर्जा से उनको छोटा करके मटकों में डाल लेते हैं।
ओ।
अब सिद्ध कई बार वो प्रेत सिद्ध किए जाते हैं। जैसे कि आप मूलतः कई ताकतवर प्रेत हैं जिनके मैं नाम आपको बताता हूँ, जैसे कि डाकनी हो गई, शाकनी हो गई, हाकनी हो गई, हमारे पास Karnpishaachini हो गई, पिशाच हो गए, बेताल हो गए, Jinn हो गए, है ना, और हमारे और भी कई चीज़ें हो गई, भूत हो गए। तो ये नॉर्मली जो चीज़ें हैं ये बहुत अपर लेवल के मैंने आपको नेगेटिव एंटिटीज़ और ताकतवर प्रेत बताए हैं। इनकी जो होती है तांत्रिक सिद्धियां करते हैं। अब आपने कहा था कि जो प्रेत अच्छे होते हैं वो उनसे भी काम कैसे कराते हैं, है ना।
बिल्कुल।
तो मैं आपको एक सीधी बात बताता हूँ कि तांत्रिक अपनी सिद्धि से या अपनी दूसरी प्रबल शक्ति से उन प्रेतों को मार पड़वाते हैं।
मार पड़वाते हैं?
हाँ, सूक्ष्म रूप से।
ओके।
तो हाथ लगा के थोड़ी पड़वा रहा हूँ मैं वो, मैंने तो हाथ लगाया नहीं ना उसको व्यक्ति को, मैं तो दूर से देव से बोला, अपनी शक्ति से बोला, उसको मार पड़ रही है।
बिल्कुल। जैसे मैं आपके पास बैठा था लास्ट टाइम, तो आप किसी की हीलिंग कर रहे थे, आपने बोला कि इस प्रेत को आपने Hanuman ji के दूतों को बोला कि इसको पटक पटक के मारो, और वो जेन्युइन तरीके से चिल्ला रहा था उस टाइम।
हाँ।
तो मैं वो क्वेश्चन ना, वो इमेज मेरे दिमाग में अभी भी है।
हाँ।
मैं अपने फ्रेंड के साथ बैठा था, मैं कहा हो क्या रहे, पॉसिबल कैसे है?
तो वो सूक्ष्म रूप से जब सिद्धियां होती हैं, उनके पास कुछ अस्त्र होते हैं, कुछ अस्त्र आपको सिद्ध करने पड़ते हैं, कई चीज़ें हैं, तो वो चीज़ें सूक्ष्म रूप से, पहले तो ये स्थूल में काम करती थी चीज़ें,
स्थूल मीन फिजिकली फॉर्म।
फिजिकली होती थी पहले, जैसे सतयुग होता था हमारा, त्रेता होता था, तो पर इन युगों में ये अस्त्र फिजिकली थे। हरियाणा वाली बहन जी की उनकी तबीयत जिस दिन मैंने उनको लास्ट हील किया था, उसके 3 से 4 दिन, हफ्ते भर के गैप में मैं उनके घर पहुंचा, उनकी तबीयत और ज़्यादा ख़राब।
ओके।
जब मैंने उनके घर के वहाँ बोला उनको कि मैं आज रात को या कल सुबह आपके घर पे पहुंचूंगा, उससे पहले जब मैंने बोला, मैं घर से निकला, उनकी तबीयत ख़राब होना शुरू, क्योंकि जो नेगेटिव एंटिटी थी, जो उनको दिक्कतें थी, उन्होंने उनको बर्डन करना, उनको परेशान करना, मारना या तकलीफ़ देना शुरू कर दिया बहुत प्रबल तरीके से। और मैं घर पहुंचा, उनकी हालत और बेकार। और मैंने घर में कदम रखा, उनके घर देखा, घर में जो तांडव मच रहा है उनके, जो negativity up to next level. मैं तो ये सोच रहा कि भाई मैंने कुछ किया भी है या हवा में ही तीर मार के छोड़ दिया। इतना बुरा हाल उनका घर पे। उनके पापा की तबीयत ख़राब, ससुर जी की उनके, ठीक है, उनके हस्बैंड का काम धंधा बंद, उनकी सास की तबीयत ख़राब, उनकी सास के पेट में और पैरों में दिक्कत।
लास्ट पॉडकास्ट में आपने मैजिकल थर्ड आई एक्सपीरियंसेस बताए, नेगेटिव एक्सपीरियंस क्या है, पॉजिटिव एक्सपीरियंस क्या है, और इतनी मैजिकल story बताई कि कैसे प्रभु शिव के सामने रो के भाव प्रकट करके आपको थर्ड आई प्राप्त हुई।
जी। बिल्कुल।
लोगों को पॉडकास्ट बहुत अच्छा लगा।
जी शुक्रिया।
आ, जब पॉडकास्ट का हम एंड कर रहे थे तो आपने बताया कि शिवम, जैसे जैसे मैं जैसे जैसे मैं स्पिरिचुअलिटी में आगे बढ़ रहा हूँ तो ना जिस तरह के केसेस आ रहे हैं बहुत वियर्ड और हॉरिफाइंग केसेस आ रहे हैं, तो उसमें आप बताएंगे कि ऐसा क्या है जो आज तक घटित नहीं हुआ था, जैसे केसेस आज तक नहीं आए थे, एकदम से जैसे जैसे एज बढ़ रही है आप लाइफ में और काफ़ी सिद्धि शक्तियाँ अटेन कर रहे हैं, तो केसेस कैसे प्रचंड आते जा रहे हैं?
बिल्कुल। लास्ट टाइम जो मैं केस डिस्कस कर रहा था आपको, वो ये कर रहा था कि जब हम बात कर रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि दृष्टि अपने आप में एक सब्जेक्ट है पूरा का पूरा।
जी।
दृष्टि खुलना ही बहुत बड़ी बात है और दूसरा उसको समझना उससे भी बड़ी बात है।
हम्म।
जैसा कि मैंने आपको समझाया था, बताया था उस टाइम कि दृष्टि में कई बार हमारे को कई चीज़ें ऐसी दिखती हैं जो कि साधक के लिए या नॉर्मल इंसान के लिए समझना बहुत मुश्किल हो जाता है।
हम्म।
उन चीज़ों को समझने के लिए, उनको बैलेंस करने के लिए, या वो अच्छी हैं या बुरी हैं, उस चीज़ का डिसीजन लेने के लिए हमें गुरु की आवश्यकता पड़ती है, है ना, कि कहीं आप जाके कहीं फंस ना जाएं या किसी चीज़ में ट्रैप ना हो जाएं।
जी।
तो उसी तरीके से तो दृष्टि अपने आप में पूरा सब्जेक्ट है। धीरे धीरे करके वो पॉलिश होती जाती है और ज़्यादा अच्छी तरीके से आप चीज़ों को समझ पाते हैं, या आप उन पर्दों को, उन परतों को भी जान पाते हैं या उन परतों के भी बाहर जा पाते हैं, उन दीवारों को भी तोड़ पाते हैं जो आप पहले नहीं तोड़ पा रहे थे, दृष्टि के लगातार प्रयोग करने से या उसको इस्तेमाल करने से।
जी। हम्म।
तो मेरे कुछ जो अभी जो रिसेंट मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि कई केस ऐसे थे जिनको सॉल्व करने के लिए मैं लोगों के घर पे भी विजिट कर रहा था।
हम्म।
तो एक केस ही ऐसा था, हमारे हरियाणा के एक बहन जी हैं, ठीक है, नाम मैं उनका नहीं लेना चाहूँगा ऑन कैमरा। तो उनका केस था, मैंने ऑनलाइन उनको चेक किया था, उनका काम किया था। अब ऑनलाइन मैंने उनको हफ्ता दो हफ्ता हील किया, आप बोल सकते हैं उनके नाम के हवन पूजन या जप या जो भी अपनी एनर्जी से हील किया उनको, देवी देवताओं से झाड़े या कुछ भी चीज़ें की मैंने, अपना जो मेरा प्रोटोकॉल होता है वो किया फॉलो। पर दो हफ्ते में उनको दस परसेंट भी आराम नहीं आया ऑनलाइन, जिसमें कि मेरे को मुश्किल से मुश्किल तीन से चार दिन में सामने वाले को फ़र्क दिखना शुरू हो जाता है। जो मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो मैं केस करता हूँ उसमें जो चीज़ें होती हैं, नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट केसेस वो होते हैं जिनमें तीन दिन में ही सामने वाले को इफ़ेक्ट पता चल जाता है कि हम कोई कार्य कर रहे हैं उसके लिए और उसका पॉजिटिव रिजल्ट उसको प्राप्त होने लगता है।
हम्म। तो आप जब ये ऑनलाइन काम करते हो, यूजुअली मैंने आप जैसी पर्सनैलिटी जितनी भी देखी है वो फिजिकल मिलके काम करती है।
जी।
ऑनलाइन में चिराग भैया के पास ऐसा क्या मेन सिद्धि या शक्ति है या जो भी आशीर्वाद है कि आप ऑनलाइन काम करके भी जो इंसान आपसे 300, 400, 800 किलोमीटर दूर बैठा है, आप वो काम करते हो वो फलित हो जाता है। आपके पास वो स्पेशल चीज़ क्या है?
मेरा विजन आप बोल सकते हैं, मेरा थॉट या मेरा भाव, क्योंकि हमने बचपन से ही पढ़ा है कि देवी देवता किसी एक जमा जगह के लिए या एक स्थान के लिए सीमित नहीं है।
हम्म। ओके।
आप शिव की आराधना इंडिया में भी बैठ के कर सकते हैं, आप शिव की आराधना फॉरेन में भी बैठ के कर सकते हैं।
बिल्कुल।
जब तो आपको अगर वहाँ भी जपेंगे तो भी आपको प्रभाव मिलेगा, अगर यहाँ जपेंगे तो भी आपको प्रभाव मिलेगा। तो देवी देवता तो सीमित है ही नहीं ना, तो असीमित है। और दूसरी चीज़ मैं कहूँगा कि हमारी माता चौगान की मशानी कह सकते हो आप, माता चौगानन चौराहे की देवी हमारी। अब चौराहे तो हर जगह है हिंदुस्तान में भी और बाहर भी, तो हम तो कहते हैं भाई हमारी माता चौराहे वाली है, रास्ते की देवी है, जिस रास्ते में बोलेंगे उस रास्ते में प्रकट हो जाएगी, ठा के चीज़ खा जाएगी, ख़त्म कहानी।
ओके।
तो मेनली मैं जो काम करता हूँ वो इस तरीके से करता हूँ, एनर्जी से लेता हूँ। तो देवी देवता बाध्य नहीं है किसी भी सीमा के लिए, वह किसी भी सीमा में जा सकते हैं, किसी भी सीमा में प्रवेश कर सकते हैं। उसका भी तरीका होता है, क्योंकि कई बार नदी नाले या समुद्र पार करना होता है तो उनके जो देवी देवता होते हैं, उनके ग्राम देवता जो होते हैं वो कई बार पहरे लगे होते हैं उनके, तो जो मूल की जो ग्रामीण देवियाँ होती हैं उनको सिद्ध करना पड़ता है, है ना। सात देवियाँ होती हैं, तो उनके, उनकी सिद्धि से, क्षेत्रफल देव की सिद्धि से, तो कई ऐसे प्रोटोकॉल्स होते हैं जो करने पड़ते हैं पहले, जो मैंने किए हुए हैं। तो इस वजह से हम काम ऑनलाइन भी कर पाते हैं।
ओके।
और वो शक्ति जो फिजिकली जितना काम कर रही है वो ऑनलाइन या फ़ोन पे भी उतना ही काम कर रही होती है, उसको कोई चीज़ बाधित नहीं कर पाती। तो अब केस पे आते हैं वापस कि उस समय हमने क्या किया था, जो मैं आपको केस से बता रहा था अभी, मैंने ऑनलाइन काम किया दो हफ्ता। अब दो हफ्ते मतलब फोर्टीन टू फिफ्टीन डेज मैंने काम किया, वो बहुत होते हैं। किसी एक व्यक्ति को ठीक करने के लिए पंद्रह दिन बहुत हैं।
कई केसेस ऐसे होते हैं कि काम नहीं हो पाता या नहीं आराम पड़ता सामने वाले को।
हम्म।
ऐसा क्यों होता है? बहुत सी बार वो देवों का खेल होता है। देवों का खेल अर्थात कि उनके कुल देवी देवता या पितृ, उनमें से कोई ना कोई रुष्ट होता है।
Okay.
Most of the times ये होता है। और उसके अलावा क्या चीज़ें होती हैं कि जो तंत्र होता है, जो आप तांत्रिक या कोई भी साधक अगर किसी पर नेगेटिविटी का प्रयोग कर रहा है, नेगेटिव ऊर्जा का प्रयोग कर रहा है, तो कोई भी अपना तंत्र बिल्कुल सरल तरीके से बांध के नहीं भेजेगा कि दो प्रेत उठाए और उठा के भेज दिए।
हम्म।
वो वाला कार्य कभी भी तांत्रिक नहीं करते। तांत्रिक का अर्थ ही, तंत्र क्रिया का अर्थ, तंत्र प्रयोग का अर्थ ही विपरीत में ये है कि उसको जाल की तरह बुनकर भेजा जाता है कि उसको समझे, इतने में वो समझेगा, इतने में तो व्यक्ति खत्म हो जाएगा।
ओके।
तो कई चीज़ें ऐसी होती हैं तंत्र में। तो तंत्र को समझने में भी टाइम लगता है, क्योंकि कई केस अब मेरे ऐसे भी हैं। अब आप सारे सोचेंगे कि भाई चिराग भाई कोई जादू की छड़ी लेके बैठे हैं, वो घुमाएंगे और वो ठीक कर देंगे, ऐसा नहीं है। मैं भी भगवान नहीं हूँ कि भैया तथास्तु बोला और हाँ भाई मुर्दे को जिंदा कर दूँ। कई केस मेरे भी विफल होते हैं। नॉर्मली जो रिजल्ट होता है वो 90% जो है हमारा पॉजिटिव रिजल्ट है। रेस्ट ऑफ 10% कई लोगों के कर्म में होती है, कई चीज़ें भोगना पड़ता है। कई लोगों का समय अवधि नहीं आती उसकी कि इतने समय उनको वो चीज़ झेलनी पड़ेगी, या कई चीज़ें हमारे जो ऊर्जा है, हमारा जो साधना क्षेत्र है उसके बाहर होती है।
ओके, मतलब बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है।
हाँ, एक्सट्रीम तरीके से उसके शरीर को पकड़ा होता है। अब कई प्रेत हाजिरी में क्या बोलते हैं शिवम भाई कि मुझे निकाल दो इसके अंदर से। अब आप ये सोचेंगे कि प्रेत खुद क्यों नहीं निकल सकता शरीर से?
एग्जैक्टली।
क्योंकि वो उस शरीर में इतने साल से रह रहा है, इतना समय उसने उसमें बिता दिया कि वो उसके शरीर की नसों में रम चुका है, जिसकी वजह से वो खुद उस शरीर में ट्रैप हो गया, एक तरह से बंद गया है।
ओके।
अब जब वो बंद गया है तो वो खुद चाह के भी नहीं निकल पा रहा, उसको ज़बरदस्ती खींच के निकाला जाता है। कई बार, कई बार प्यार से, झाड़ों से, जाप से, अभिमंत्रित जल से, अभिमंत्रित तेल से या विभूति के पानी से निला निला के सामने वाले व्यक्ति को, रोगी को, इस तरीके से कई चीज़ों से उसका ट्रीटमेंट किया जाता है।
तो ये तो आपने जैसे बताया कि शरीर में प्रेत है, आपने अभी पीछे जिक्र किया कि तांत्रिक प्रेत को उठा के भेज देता है।
जी।
कोई तांत्रिक की बात कोई प्रेत पहली बार उसके पास आएगा कैसे आएगा, तो उसकी बात सुन के वो उसी कमांड फॉलो कर रहा है,
जी।
वो कैसे पॉसिबल है, प्लीज बताएंगे?
जैसे कि आप बेसिकली पूछना चाहते हैं कि चिराग भाई, हर प्रेत या हर व्यक्ति जीवित अवस्था में जीते जी बुरा नहीं होता।
जी।
अगर बुरा है तो वो मरने के बाद भी बुरा है, पर हर कोई प्रेत बुरा तो नहीं होता। तो अच्छे और बुरे प्रेत, सभी प्रेत तांत्रिकों के लिए काम करते क्यों हैं?
जी।
आपका सवाल ये है मेनली, है ना?
तो मैं आपको उसका सीधा उदाहरण बताता हूँ, जैसे कि आपने सुना होगा कि तांत्रिक जो हैं वो प्रेतों को मटके में बंद करके रखते हैं।
ये सच है?
हाँ, ये सच होता है।
क्योंकि ना बचपन में सीरियल्स वगैरह देखते थे ना, तो वो बॉटल्स के अंदर और शीशे वाले मटकों के अंदर और शीशे ये जो चीनी मिट्टी के मटके आते हैं, वो पॉसिबल सच में होता है?
हम्म। वो तो हवा है ना एक।
ओके।
आप जो सोच रहे हैं, जिसको प्रेत कह रहे हैं आप, अगर मैं उसको चिकित्सा क्षेत्र में कहूँ तो वो एक कुपित वायु है।
ओके।
अगर मैं हीलिंग प्रोसेस से कहूँ तो वो एक कुपित वायु है, नेगेटिव एनर्जी है। अब एनर्जी अपना रूप बदल सकती है किसी भी चीज़ में, आपने पढ़ा होगा ये तो, है ना।
बिल्कुल।
तो उसको किसी भी चीज़ में डाला जा सकता है, उसकी तो कोई बॉडी और शेप है ही नहीं ना, वो बदलती रहती है अपनी शेप।
हम्म।
तो तांत्रिक अपनी ऊर्जा से उनको छोटा करके मटकों में डाल लेते हैं।
ओके।
अब सिद्ध कई बार वो प्रेत सिद्ध किए जाते हैं, जैसे कि आप मूलतः कई ताकतवर प्रेत हैं जिनके मैं नाम आपको बताता हूँ, जैसे कि डाकनी हो गई, शाकनी हो गई, हाकनी हो गई, हमारे पास Karnpishaachini हो गई, पिशाच हो गए, बेताल हो गए, Jinn हो गए, है ना, और हमारे और भी कई चीज़ें हो गई, भूत हो गए। तो ये नॉर्मली जो चीज़ें हैं ये बहुत अपर लेवल के मैंने आपको नेगेटिव एंटिटीज़ और ताकतवर प्रेत बताए हैं। इनकी जो होती है तांत्रिक सिद्धियाँ करते हैं, तो इनको प्रयोग में लाने के लिए पूरा का पूरा एक प्रोसेस होता है, जिससे कि आपको इकतालीस दिन, इक्कीस दिन, ग्यारह दिन, इकतीस दिन, अब वो साधक के गुरु पर डिपेंड है कि वो कितने समय की अवधि में उसको बताता है कि इतने समय की कर ले और ये सिद्ध हो जाएंगे।
ओके।
कई लोग तो तीन तीन दिन की भी करके सिद्ध कर लेते हैं, क्योंकि उनकी एनर्जी इतनी प्रबल होती है कि वो तीन दिन में उस चीज़ को प्राप्त कर सकते हैं।
ओके।
और कई लोगों की एनर्जी इतनी कैपेबल नहीं होती तो वो इकतालीस दिन की करते हैं। तो मिनिमम और मैक्सिमम में क्या डिपेंड करता है कि साधक की ऊर्जा कितनी है। तांत्रिक कह लो आप उसको, भगत कह लो आप उसको, साधक कह लो या आप उसको कुछ भी कह लो इन केस, तो उनकी शक्ति पर डिपेंड करता है कि ये जो नेगेटिव एंटिटीज हैं कब सिद्ध होंगी। अब ज़रूरी नहीं है कि सारे लोग, कोई अगर नेगेटिव ऊर्जा लेके भी बैठा है तो ज़रूरी नहीं है कि वह उस नेगेटिव एंटिटी से या नेगेटिव ऊर्जा से कार्य गलत ही कराए। आपके पास कोई पावर हाउस है, आपके पास कोई शक्ति का एक्सेस है, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है ना कि आप उससे किसी को झटका देंगे या किसी का भला करेंगे, है ना।
बिल्कुल।
पर मोस्ट ऑफ the times जो ये चीज़ें की जाती हैं या ये चीज़ें पूजी जाती हैं, बुलाई जाती हैं, वो नेगेटिव कार्यों के लिए बुलाई जाती है। अब दूसरी बात आपकी क्या रही, पहली बात तो मैंने आपको ये क्लियर कर दी कि तांत्रिक जो होते हैं वो सिद्धि करके कई बार चीज़ें प्रयोग करते हैं, तो उनका सिद्ध किया हुआ कोई प्रेत वो किसी भी तरीके से चला सकते हैं। अब आपने कहा था कि जो प्रेत अच्छे होते हैं वो उनसे भी काम कैसे कराते हैं, है ना।
बिल्कुल।
तो मैं आपको एक सीधी बात बताता हूँ कि तांत्रिक अपनी सिद्धि से या अपनी दूसरी प्रबल शक्ति से उन प्रेतों को मार पड़वाते हैं।
मार पड़वाते हैं।
हाँ, सूक्ष्म रूप से।
ओके।
तो हाथ लगा के थोड़ी पढ़वा रहा हूँ मैं वो, मैंने तो हाथ लगाया नहीं ना उसको व्यक्ति को, मैं तो दूर से देव से बोला, अपनी शक्ति से बोला, उसको मार पड़ रही है।
बिल्कुल। जैसे मैं आपके पास बैठा था लास्ट टाइम, तो आप किसी की हीलिंग कर रहे थे, आपने बोला कि इस प्रेत को आपने Hanuman ji के दूतों को बोला कि इसको पटक पटक के मारो, और वो जेन्युइन तरीके से चिल्ला रहा था उस टाइम।
हाँ।
तो मैं वो क्वेश्चन ना, वो इमेज मेरे दिमाग में अभी भी है।
हाँ।
मैं अपने फ्रेंड के साथ बैठा था, मैं कहा हो क्या रहे, पॉसिबल कैसे है?
तो वो सूक्ष्म रूप से जब सिद्धियाँ होती हैं, उनके पास कुछ अस्त्र होते हैं, कुछ अस्त्र आपको सिद्ध करने पड़ते हैं, कई चीज़ें हैं, तो वो चीज़ें सूक्ष्म रूप से, पहले तो ये स्थूल में काम करती थी चीज़ें,
स्थूल मीन फिजिकली फॉर्म।
फिजिकली होती थी पहले, जैसे सतयुग होता था हमारा, त्रेता होता था, तो पर इन युगों में ये अस्त्र फिजिकली थे।
ओके।
अब कलयुग में इनकी विद्या लुप्त कर दी गई है, कुछ मूल रूप से विद्या बची है, तो उनको हम सिद्ध करते हैं, उनसे मार पड़वाते हैं।
ओके।
जैसे भैरव बाबा आएंगे, पाश लेके आएंगे, भैरव पाश होता तो वो मैंने बाबा मारो हंटर, तो वो मारते हैं फटाक फटाक, तो प्रेत चीखता है। तो इसी प्रकार से तांत्रिक भी प्रेतों को परेशान करके पीट के जबरदस्ती, अब आपको कोई पचास दिन लगातार मारे कोड़ों से, बिना कुछ खिलाए पिलाए, बिना रोशनी दिखाए, मटके में बंद करके पीटे जा रहा है, पीटे जा रहा है, आपसे बोले आप कितने भी अच्छे हो, आप काम करेंगे उसका, क्योंकि वो प्रताड़ना झेले।
बिल्कुल।
जो व्यक्ति अंदर से भी स्ट्रांग है, जिसके पास इतनी पावर है, will power भी अच्छी जिसकी, वो भी नहीं झेल पाता, इतनी स्ट्रांगली पड़ती है वो मार। स्थूल से तीन गुना ज़्यादा तेज सूक्ष्म मार पड़ती है।
ओके।
समझ रहे हैं आप? कई क्रियाओं में तो इतनी दिक्कत हो जाती है कि हम भी बीमार होते हैं, ऐसी बात नहीं है। अब हम किसी तांत्रिक की क्रिया को छेड़ रहे हैं, उसकी क्रिया उतार रहे हैं, किसी ने सामने वाले को पैसे दे रखे हैं उस व्यक्ति को बीमार करने के लिए, है ना, और हमने सामने वाले से पैसे ले रखे हैं या किसी भी कार्य के लिए ले रखे हैं, तो क्योंकि फीस तो फीस है भाई हमारी, है ना, जेन्युइन बात है।
हम्म।
अगर हम काम करेंगे, अगर मैं मेहनत करूँगा तो हमारे भी कुछ खाना है, जो भी हमारे होते हैं हवन की जो भी हमारी सामग्री है, विद्या होती है, हाँ, ही रेकी हीलिंग के थ्रू हमारी और भी कई चीज़ें हैं ना, तो उसकी फीस होती है।
ऑब्वियसली जैसे वो जो भी आपके प्रोटोकॉल्स यूजुअली जितना मैं जानता हूँ हवन के थ्रू एंड ऑल, रेकी हीलिंग के थ्रू,
अब मैंने पैसे ले रखे उसको ठीक करने के लिए, सामने वाले ने पैसे दे रखे उसको बीमार करने के लिए, तो अगर वो ठीक होगा तो सामने वाला किसको बोलेगा? उस तांत्रिक को बोलेगा ना जिसने बीमार करने का वादा दे रखा है उसको।
बिल्कुल।
अब उस तांत्रिक को बोलेगा तो वो तांत्रिक उसको बीमार तो करेगा नहीं, वो पहले क्या देखेगा कि भैया ठीक कौन कर रहा है, अगर ठीक करने वाला ही नहीं रहेगा तो मेरे को क्या होगा। जो उसको ठीक कर रहा है व्यक्ति को, जैसे कि मैं अगर किसी व्यक्ति को ठीक कर रहा हूँ, अगर मैं ही ना हूँ ठीक, या मैं ही डर जाऊँ, या मैं ही पीछे हट जाऊँ, तो तांत्रिक का काम तो बैठे बैठाए हो गया, वो तो दो दिन बाद फिर बीमार कर देगा उसको, है ना।
बिल्कुल।
तो कई बार वो क्रियाएं, विपरीत क्रियाएं, मेरी कई कई हफ्तों तक तांत्रिकों से लड़ाई चलती है, लड़ाई चलती है।
लड़ाई चलती है।
कई बार वो प्रेत भेजते रहते हैं, भेजते रहते हैं, कई बार देवता भेज देते हैं, सिद्धियां भेज देते हैं अपने लड़ने। तो बहुत तीन तीन चार चार दिन तक बढ़िया बढ़िया वाले बीमार रहे हैं हम, हॉस्पिटलाइज तक हो जाते हैं कई बार, इतनी भयावह चीज़ें हैं ये तो बहुत से लोग बहुत ईजिली ले जाते हैं क्योंकि हम काम हंसते हुए करते हैं ना।
अमेजिंग।
अब सामने वाला व्यक्ति आया दुखी होकर अपने दुख से, अब मैं भी सीरियसली होकर उसके सामने बैठ के काम करूँ उसका, तो वो इरिटेट हो जाता है। तो उसके दुख से जुड़ने के लिए थोड़ा सा हंसी मजाक जीवन में करना चाहिए ताकि वो रिलैक्स हो जाए एक तरह से, क्योंकि एक तो इमेज गुरु वाली हर कोई कनेक्ट नहीं हो पाता उतनी जल्दी, है ना, और पर्सनल चीज़ें बता नहीं पाता।
बिल्कुल।
तो जब हम फैमिलियर हो जाते हैं किसी के साथ, फ्रेंडली हो जाते हैं, तब व्यक्ति हमारे से खुल के अपना जो दुख होता है, जो अपना दर्द होता है, वो बता पाता है।
बिल्कुल।
तो इस तरीके की, अब आपका ये पॉइंट क्लियर हो गया।
आ, बिल्कुल, मैं यही सोच रहा था कि कोई एंटिटी, जैसे मान लो फैमिली मेंबर्स उनकी बात अलग है, कोई शमशान में प्रेत जला रहा है और उस प्रेत को आप लोग कह रहे हो कि सिद्ध करके उठा रहे हो, वो आपकी कमांड किस तरीके से मान रहा है?
हम्म।
बस ये वाला लूप होल मेरे को पता नहीं था कि पीटा जाता है उनको ये काम करवाने के लिए।
बिल्कुल पीटा जाता है ना, ज़बरदस्ती करवाया जाता है उनसे फोर्सफुली।
ओके।
कुछ एंटिटीज तो काम ही नेगेटिव करती हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया डाकनी शाकनी हाकनी पिशाचनी पिशाच बेताल, है ना, ये जिन जिन्नात खबीस, है ना।
हम्म।
अब आपको पता है जिन जिन जो मेल कैटेगरी है उसमें मैंने उसकी एक फीमेल कैटेगरी भी देखी थी जिसका मेरे को नाम तो खैर पता नहीं, पर मैंने उसको जिन्नी नाम दिया था।
जिन्नी।
हाँ, वो बहुत सुंदर होती है, पूरी वाइट होती है, पूरी उसकी आईब्रो तक वाइट होगी, पूरी दूध की तरह सफ़ेद होती है वो। मैंने किसी घर पे देखी थी वो, तो उसमें भी एक एंटिटी होती है। तो इस तरीके की कई चीज़ें हैं। तो इस तरीके से तांत्रिक विवश करके कई बार प्रेतों को, कई बार सिद्ध करके उन चीज़ों को प्रयोग करते हैं सामने वाले व्यक्ति पर।
और दूसरा, आप जैसे आपने ये बताया, आपने लास्ट टाइम एक बार ऑफ कैमरा जिक्र किया था कि जब किसी प्रेत को या कोई तांत्रिक, ऑब्वियसली आप नहीं करते, कोई और तांत्रिक या जो भी गलत काम करता है, वो तांत्रिक देवी देवताओं के और आप लोगों की ऊर्जा मिला के ये काम कर रहा है। आपने केस में ये बात कर रहे थे आप फोन पे, ये कैसे पॉसिबल होता है?
जी जी जी। जैसे कि तंत्र उठा रहा है किसी को वो, सपोज कि उनने कोई चुड़ैल पकड़ी नॉर्मल जाके शमशान में, अब पकड़ी, अब उसको उसको उस चुड़ैल को उस तांत्रिक ने क्या करना है, प्रबल शक्ति बनाना है।
ओके।
प्रबल शक्ति वह कैसे बनाएगा उसको? वह तो मूल तो शमशान के जो देवी देवता या जिस भी शक्ति से वह कार्य लेता है, उस शक्ति की एक ऊर्जा का स्रोत उस चुड़ैल से जोड़ देगा जिससे वो प्रबल होगी। और अपनी शक्ति का, अपने संकल्प का, क्योंकि संकल्प तो तांत्रिक का है ना कि सामने वाले को बीमार करना है।
हम्म।
जैसे अगर हमने कहीं देवता भेजा सही काम करने के लिए, तो उस देवता के साथ हमारा संकल्प, हमारी एक ऊर्जा भी तो काम कर रही है, क्योंकि वो जो प्रार्थना है, वो जो चीज़ हम ठीक करना चाह रहे हैं किसी को, तो वो हमसे जुड़ी हुई है। तो हमारा भी एक संकल्प और हमारी एक ऊर्जा उसके साथ काम करती है। वैसे ही वो तीन ऊर्जा को मिला के बनाता है कि पहले उनने देव की ऊर्जा डाल दी उसमें चुड़ैल में, अपनी एक ऊर्जा डाल दी और खुद एक चुड़ैल हो गई। तो तीन चीज़ों से प्रबल होके वह कार्य करती है नेगेटिव।
इस तरीके से कई बार तंत्र उठाया जाए, उसका पूरा प्रोसेस है।
मतलब तंत्र से पॉसिबल है ऊर्जाएं मिलाना एक दूसरे की।
हाँ, मंत्र से भी पॉसिबल है, सब कुछ पॉसिबल है, पर विधि होनी चाहिए आपके पास। ये बहुत डेंजरस काम है, आप बिना विधि के अगर कर रहे हैं तो फिर अपने रिस्क पे, ठीक है ना, अपने रिस्क पे करें, चिराग भाई के पीछे मत आए।
तो वापस केस पे आते हैं। सॉरी मैंने आपसे क्वेश्चन पूछ लिया, काफ़ी लंबा हो गया।
जी।
अ, फिर केस में आगे स्टार्ट करते हैं।
तो केस में मैंने क्या किया भाई, दो हफ्ते तक उसको आराम नहीं, मैं परेशान। जो मेरे कॉल उठाते हैं जो लड़के हैं, वो कहें कि गुरुजी आराम नहीं हो रहा उसको। मैंने ऐसा कैसे हो सकता है, मैंने ऐसा कैसे हो सकता है भाई। अब मैंने उनको बोला कि मैंने आज काम कर दिया, तीन दिन बाद इसको आराम हो जाएगा, इसको बोल दो। तीन दिन बाद आराम नहीं उसको, फिर तीन दिन बाद हीलिंग करी, फिर तीन दिन बाद आराम नहीं, फिर तीन दिन बाद हीलिंग करी, फिर तीन दिन बाद आराम नहीं। तो मैंने उसको कहा कि मैं फिजिकली आपको आके देखता हूँ। अब शिवम भाई जब मैं उनके घर पे पहुँचा, अब जब मैं दृष्टि से नॉर्मली चेक कर रहा था उनको घर पे बैठ के, तो मुझे वो परतें पता ही नहीं चली या मुझे वो चीज़ें दिखी नहीं उस समय, क्योंकि वो छुप जाती हैं। अब मैंने आपको क्या बताया था पहले कि जो तंत्र है वो जाल बुन के भेजा जाता है।
हम्म।
वहाँ जाके मुझे पता चला कि जाल होता क्या है। जब मैं पहुँचा उनकी इतनी बुरी हालत, हरियाणा वाली बहन जी की, उनकी तबीयत जिस दिन मैंने उनको लास्ट हील किया था उसके तीन से चार दिन, हफ्ते भर के गैप में मैं उनके घर पहुँचा, उनकी तबीयत और ज़्यादा ख़राब।
ओके।
जब मैंने उनके घर के वहाँ बोला उनको कि मैं आज रात को या कल सुबह आपके घर पे पहुँचूँगा, उससे पहले जब मैंने बोला, मैं घर से निकला, उनकी तबीयत ख़राब होना शुरू, क्योंकि जो नेगेटिव एंटिटी थी, जो उनको दिक्कतें थी, उन्होंने उनको बर्डन करना, उनको परेशान करना, मारना या तकलीफ़ देना शुरू कर दिया बहुत प्रबल तरीके से। अब मैं घर पहुंचा, उनकी हालत और बेकार। अब मैंने घर में कदम रखा, उनके घर देखा, घर में जो तांडव मच रहा है उनके, जो negativity up to next level. मैं तो ये सोच रहा कि भाई मैंने कुछ किया भी है या हवा में ही तीर मार के छोड़ दिया, इतना बुरा हाल उनका घर पे। उनके पापा की तबीयत ख़राब, ससुर जी की उनके, ठीक है, उनके हस्बैंड का काम धंधा बंद, उनकी सास की तबीयत ख़राब, उनकी सास के पेट में और पैरों में दिक्कत, पापा का काम धंधा बंद, उनके ससुर जी का, उनके पति की दिक्कत, उनके पति बार बार उग्र हो जाएं, गुस्सैल हो जाएं, लड़ें, घर में कलेश हो रहा, घर में बच्चों की तबीयत ख़राब होना, बार बार चोट लगना किसी ना किसी को हर दूसरे तीसरे दिन, तो इस तरीके की दिक्कत। वो फैमिली इतनी परेशान, मतलब वो घर से बाहर निकलते हुए डरते थे कि कहीं हम बाहर निकले घर से और हमारा एक्सीडेंट ना हो जाए।
ओके।
तो इस तरीके की दिक्कत, क्योंकि उनके घर में इस तरीके की घटना वो पिछले दो से तीन साल से घट रही थी लगातार। तो अब वो डर बैठ गया था उनके मन में इस चीज़ को लेके कि अगर हमने कुछ किया अच्छा या हमने कुछ करने की कोशिश करी या घर से निकलने की कोशिश करी तो हमें वो चीज़ जो है, जो नेगेटिव एनर्जी है, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नुकसान दे सकती है या हमारी जान पर भी आ सकती है। तो इस तरीके का इंटेंस माहौल घर में। अब उन्होंने मेरे लिए एक रूम खाली कर रखा, देखा, देखना शुरू करा मैंने चीज़ें, घर घूमा, घर में ढूंढा कि कहाँ पे क्या क्या नेगेटिव एनर्जी ज़्यादा है।
हम्म।
अब घूमते घूमते घर में मैं बाथरूम की साइड पहुँचा। अब बाथरूम की साइड पहुँचा, मैंने वो वॉशरूम बोला, मैंने बहन जी यहाँ क्या है पीछे? कह रही भैया वॉशरूम है। मैंने ओपन किया उसको, देखा तो प्रेत जो है ना, वो जो आपका वॉशरूम होता है, जो पॉट होता है ना, उस पॉट की जो नलकी होती है ना, पाइप, उसकी पाइप में छुपे हुए थे।
वॉशरूम के फ्लश की पाइप में?
हाँ, क्योंकि भाई नेगेटिव एनर्जी तो नेगेटिव है ना। अब आप ये बताओ, जो दिव्य दृष्टि है, जो देवता है, स्वच्छ जगह पे जाएगा, वॉशरूम जगह जैसी चीज़ों पे वो कम ही जाते। और मेरा भी ये लगा लो आप दूसरा या तीसरा ही अनुभव था, बहुत कम होता है ऐसा कि प्रेत जो है या तांत्रिक जो है वो इतना चतुर हो कि चीज़ों को ऐसी जगह छुपने की बोले।
ओके।
अब जब मैं उनको हील कर रहा था ऑनलाइन, तब तो वो चीज़ें छुप जाती, अब मैं देखता घर में भी कुछ नहीं और वहाँ भी कुछ नहीं है ना। और जैसी मैं चीज़ें वापस बोला था या कॉल कट करता या उनका काम करके हटता, तो वो चीज़ें वापस से अटैक करती उन पे। उनके घर के पितृ बेकार, देवी देवता बेकार, उन पे क्रिया बंधन, इतना खतरनाक तंत्र कर रखा था उन्होंने। आए दिन हर किसी के एक्सीडेंट्स होना, बच्चों की तबीयत खराब होना, उनके चोटें, उनकी जो सास है उनके पेट में दिक्कत बहुत ज़्यादा, उनका यहाँ तक कि किडनी स्टोन बता रखा था उनको, मे बी शायद किडनी स्टोन बता रखा था, और लीवर में सॉइलिंग बता रखी थी उनको, जिसमें कि वो तो अल्कोहल कंज्यूम भी नहीं करते, तो शुद्ध शाकाहारी फैमिली किसी के घर की, कोई अल्कोहल कंज्यूम करे तो नॉर्मली सामने वाले के जो व्यक्ति है उसके लीवर पर सॉइलिंग आती है, है ना, क्योंकि लीवर ख़राब हो जाता है, या किसी को जॉन्डिस हुआ हो, पीलिया जिसको कहते हैं हम नॉर्मल भाषा में, तो वो लीवर को कमज़ोर कर देता है।
ओके। हम्म।
ये दोनों ही चीज़ें उनके साथ हुई नहीं थी, अब लीवर पे इफेक्ट पड़ रहा है उनके।
तो आप जब स्टार्टिंग में जब वो केस आपके पास ऑनलाइन आया तो आपको क्या नेगेटिविटी दिखाई दी थी? क्योंकि आप कह रहे हो कि घर में जब मैं गया जब तो प्रचंडता थी, ऐसी ही चीज़ें थी, जब आप ऑनलाइन वो केस देखा तब आपको क्या दिखाई दिया था घर में?
सिर्फ एक धूमल काली चीज़। तो मैंने सोचा झपट्टा लग गया होगा या कोई चौराहे वगैरह की चीज़ें, क्योंकि वो बहुत हल्की दिख रही थी उस समय, क्योंकि वो जो तंत्र था वो जाल बुन के भेजा गया था।
वो एक तरह से मिसगाइड करने के लिए, वो स्टूपिड बनाने के लिए था।
बिल्कुल, वो एक सूक्ष्म पर्दा लगा के भेजा गया था कि जो सामने जो मूल चीज़ें हैं, जो असल में जो चीज़ें परेशान कर रही हैं उनको वो चीज़ें दिखे ही ना, सिर्फ एक पर्दा।
तो मतलब आपका कहने का मतलब है, मतलब तांत्रिक ने ऐसा स्मार्ट प्ले कर रखा था कि ऑब्वियसली कोई परेशान होगा तो किसी चौकी दरबार या किसी पर्सनालिटी से, आप जैसी पर्सनालिटी से कनेक्ट होगा, तो उसने उसके भी पैरामीटर्स पहले रेडी कर रखे।
बिल्कुल। बिल्कुल, ताकि कोई पता ही नहीं लगा पाए कि तंत्र किया किन्ने। ये बहुत मोटी क्रिया होती है, ये प्रॉपर्टीज के डिस्प्यूट को लेके हुई थी।
ओके।
हाँ, उनके पिताजी की कोई प्रॉपर्टी थी जो पुरानी थी, उनके दो पार्टनर्स में डिस्प्यूट हो रहा था, उनके साथ एक पार्टनर था, उन्होंने उस पर क्रिया कराई थी और उसको ये डर था कराने वाले को कि मेरे, उसने तांत्रिक को बोला था कि मेरा पता नहीं लगना चाहिए किसी को कि करवाई किसने और किससे करवाई है, तो इसलिए तांत्रिक ने पूरा वो जाल बुन के भेजा था और पर्दा लगा के भेजा था सूक्ष्म। इस तरीके की दिक्कत थी और इतनी प्रचंड चीज़ें मेरे को, मतलब समझ सकते हो आप, एक एक चीज़ से डील करने में परेशान हो गया था मैं। मैं उनके घर पे तीन बार विजिट किया है, वो भी तीन तीन दिन के गैप में।
तो जब आप घर में थे तो मतलब बेसिकली रिएक्ट कैसे कर रहे थे जिनको बेसिकली जिन लेडीज़ को प्रॉब्लम थी, उन्होंने रिएक्ट कैसे किया आपके इन चीज़ों पे?
उन्होंने, उनको कभी हाजिरी नहीं आई थी इससे पहले। जैसे मैंने हाथ धर के मंत्र पढ़ा तो वो टेढ़ी मेढ़ी हो गई। जैसे नॉर्मली नेगेटिव ऊर्जा जब किसी के ऊपर आती है तो परेशान हो जाता है ना, तो इस तरीके से वो बहन जी मुड़ गई थी, अपने गुस्से में आ गई थी और उन सबको दबाव पड़ रहे थे उस समय।
और जो एंटिटी भेजी गई वो वो एंटिटी को आप किस नाम से जस्टिफाई करोगे? जैसे आप बताते हो भूत, प्रेत, पिशाच, जिन्न।
मैं उनको प्रेतों के नाम से दो तरह की क्रिया कर रखी थी, एक तो हिंदू एक मुसलमानी। मतलब जो तंत्र प्रयोग करने वाला जो तांत्रिक है उसको दोनों क्रिया करनी आती है, वह हिंदू तंत्र भी जानता है और मुस्लिम तंत्र भी जानता है। तो उसने इलम की भी शक्ति भेज रखी थी, उनने मशान की भी शक्ति भेज रखी थी। और प्रेत अगर मैं कहूँ कि कितने थे वहाँ पे, तो तीन प्रेत थे, दो महिला चुड़ैलें थी, अगर मैं सीधा बोलूँ तो आपको। तीन जो एंटिटी थी वो थी, आप बोल सकते हो भूत, और जो दो एंटिटी थी वो थी चुड़ैलें, जो कि उनके पूरे घर में तांडव मचा रहे थे और दिख नहीं रहे थे। सोचो सपोज, इसलिए मैं कहता हूँ कि हर चीज़ ज़रूरी नहीं है, जो चीज़ आप देखो वही सत्य हो, क्योंकि दृष्टि को भी भ्रमित किया जा सकता है। तंत्र इतना प्रबल है।
और वो जाल की तरह बुन के भेजा जाता है, इसलिए तो इंद्रजाल जो है वो तंत्र की किताब कहा जाता है, है ना, क्योंकि वो जाल की तरह बुन के भेजा जाता है उसको। अब जाल एकदम से समझ में थोड़ी आएगा, और ना आप उसको भेज सकते जब तक आप उसको सुलझाओगे नहीं, उसकी कड़ियों को नहीं समझोगे। अब आपको मैं बताता हूँ, तीन दिन के लिए मैं उनके घर पे रुका। पहले तो तीन दिन के लिए मैं उनके घर पे रुका, मैंने उनके घर पे हवन किया, उनके जो बहन जी जिनकी तबीयत ख़राब थी उनके उतारे किए। अब उतारे अब मैं किस किस पे से करूँ, मैं ये सोचूं,
वो कि सबकी हालत ख़राब है।
क्योंकि सब में उन्होंने नेगेटिव जो चीज़ें थी उन्होंने अंश डाल रखे थे अपने थोड़े थोड़े थोड़े। किसी के पैर में दर्द, किसी के पेट में दर्द, किसी के सिर में दर्द, किसी की कमर में दर्द, किसी के फाइनेंशियल दिक्कत। तो मैंने सबकी क्रिया को ही थोड़ा थोड़ा करके उनकी बहन, वो जो बहन जी जिनकी ज़्यादा तबीयत ख़राब थी, उनकी जो बहू है मेनली उनके ऊपर से खींचा, जो हरियाणा की बहन जी थी।
तो जब आप किसी के घर में जाते हो तो यूजुअली ऐसा ही होता है कि एंटिटीज छुप जाती है, फिर एंटिटी सामने खड़ी होती है, क्योंकि आप जैसे बता रहे हो कि एंटिटीज में इतनी पावर है कि उनको आभास होता है कौन आने वाला है।
बिल्कुल, मैं आपको पहली बात बताता हूँ, पहले दिन मैं उनके घर पे पहुँचा तो वो प्रेत मेरे को देख के हंस रहे थे, लिटरली हंस रहे थे, क्योंकि मैं अपनी चीज़ें बाधित करके रखता हूँ और मैं चीज़ें दिखाता नहीं जल्दी से, ठीक है, क्योंकि कई कवच लगा के जाना पड़ता है ऐसी जगहों पे, वरना हमें भी दिक्कत हो सकती है।
ओके।
तो मैंने तो अपने कवच लगा रखे थे, तो उनको पता ही नहीं था, उनको लगा कोई नॉर्मल सा आदमी आएगा कुर्ता पजामा पहन के, है ना। तो मैं पहुंचा, वो चीज़ें मेरे को देख के हंस रही, मैं उनको देख के हंस रहा, मैंने हंस लो आज तो तुम्हारा है, कल हम बात करेंगे सुबह, क्योंकि पहुंचा ही रात को था, अब रात को क्या करूँ, उनको परेशान करना बेकार है ना। अब रात को मैं करने लग जाऊँ, एक तो मैं सफ़र से थका हुआ, फिर पूरी रात ही खेल जाए वो, एक तो आराम तो करा नहीं मैंने, तो इसलिए मैंने फिर अगले दिन से काम शुरू करा उनका। अगले दिन उनके घर पे कोई उतारे की कई चीज़ें मैंने उतारी उन पे से, कि जायफल वगैरह या और मिर्ची वगैरह, इस तरीके की कई चीज़ें। फिर हवन किया, फिर हवन किया, दूसरे दिन हवन किया, दो दिन मैं वहाँ पे रहा पहले शुरुआत के दो दिन। अब दो दिन में क्या हुआ, पहले दिन तो मैंने उतारा किया, उनको थोड़ा सा आराम पड़ा, दूसरे दिन उतारा किया और ज़्यादा तबीयत ख़राब,
ओके।
हाँ, और ज़्यादा तबीयत ख़राब, और ज़्यादा तबीयत ख़राब। अब मैं सोचूं डील कैसे करूं। फिर मैंने वो जो पर्दा था उसकी भेदने की एक क्रिया हमारे गुरुजी ने हमारे को बता रखी थी कि ऐसा कोई तांत्रिक पर्दा लगा के बैठ बैठा हो तो उसको भेदन कैसे किया जाता है। अब मैंने उसका भेदन किया, भेदन करने में दो तीन घंटे लगे मेरे को। उसके बाद फिर मैंने जब तांत्रिक देखा तो उस तांत्रिक को रोकने के लिए, क्योंकि वो रुक ही नहीं रहा था, वो लगातार क्रिया पे क्रिया भेजे जाए भेजे जाए, क्योंकि वहाँ तो बात करोड़ों की थी ना।
बिल्कुल।
पार्टनरशिप में कोई काम कर रहा है ज़मीन जायदाद का, वो करोड़ों की प्रॉपर्टी की बात चल रही है, उसको पता है कि भाई सामने वाला मेरे को फीड कर रहा है, पैसे दे रहा है।
तो मैं तो बर्बाद करने में कोई कसर छोड़ूंगा नहीं। अब मैं उसको बोलूँ बार बार समझाऊँ, तांत्रिक समझे ना, एक चीज़ भेजूँ फिर दो चीज़ भेजे, फिर मैं एक चीज़ भेजूँ, फिर वो तीन भेजे, इस तरीके से मैं हटा हटा के परेशान उसके प्रेत। फिर मैं परेशान होने के बाद बहुत ज़्यादा मेरे को आ गया गुस्सा। अब मेरे को आया जब गुस्सा तो मैंने, वैसे मैं करता नहीं किसी के साथ जल्दी से कि किसी की कोई क्रिया में उठा के विपरीत मारूं। विपरीत मारने के लिए जो सबसे प्रचंड शक्ति जो मैं मानता हूँ या मेरे हिसाब से जो मैंने जिनको प्रार्थना करके जिनका काम देखा है विपरीत मारने में, तो वो है माता बगलामुखी।
ओके।
हमारे गुरुजी ने एक बार हवन करवाए थे माँ बगलामुखी के साठ दिन, तो उस हवन में मैं था तो मैंने शक्ति देखी थी कि माँ बगलामुखी की क्या होती है। तो फिर मैंने बगलामुखी हवन किया उसके तीसरे दिन, क्योंकि दो दिन तक तो मैं गुत इनकी गुत्थी में ही परेशान रहा कि ये कैसे कैसे परेशान कर रहे हैं, परत दर परत चीज़ें, परत दर परत चीज़ें कैसे कि भाई पहले तो मैंने देखी वो प्रेत हैं, वो प्रेत हटाऊं तो वन तंत्र खेल रखा उन्होंने।
वन तंत्र ये क्या होता है?
वन तंत्र आप क्रिया कह सकते हैं, अघोर क्रियाओं में ही आता है। और उसमें क्या होता है कि वन के जो जानवर होते हैं उनकी स्पिरिट से काम लिया जाता है, जैसे कि नाग, भेड़िया, है ना, लिजर्ड, तो इस तरीके की जो बाज पक्षी, पक्षियों का भी होता है, पक्षियों के अंडों पे होता है, है ना। तो इस तरीके की जो चीज़ें होती हैं, इस तरीके की जो क्रियाएं होती हैं, वो वन तंत्र के अंदर आती हैं। अब ये तो मैंने आपको बताया कि वो तंत्र लगाया कैसे होता। अब मैं आपको बताता हूँ कि मेरे को हटाने में उसको कितनी मेहनत करनी पड़ी। अब सबसे पहले जो मैंने काम किया था उसके घर में, बहन जी के जाके, जिनके घर में दिक्कत थी, सबसे पहले तो मैं उनको घर बाधित किया कि पहले तो कि वो चीज़ें जो भाग रही थी इधर उधर, वो भाग ना पाएँ, क्योंकि वो फिर भाग जाएंगी और फिर आएंगी, तो मैं कब तक उनको टैकल करूँगा चीज़ों को ना।
ओके। हम्म।
और तांत्रिक बार बार क्रियाएं भेज रहा था, प्रेत भेज रहा था, तो उसके लिए एक बंधन लगाया कि वो चीज़ें अगर कोई भेजे तो वो डायरेक्ट जो पेशेंट है, जो जिसको दिक्कत है, जो रोगी है, उसको दिक्कत ना दे, क्योंकि वो एक्सट्रीम लेवल लेवल पे जो काम कर रहा था। तो उस तरीके की चीज़ों को टैकल करने के लिए मैंने पहले बंधन लगाया। फिर मैंने सबसे पहले जो चीज़ें उठाई वहाँ से दो उठाई, वो बहन जी के जो उतारे के उनमें दो चीज़ें सबसे पहले बांधी, या काटियाँ आप बोल सकते हैं, या ख़त्म की। वो थी दो जो चुड़ैलें थी, जो फीमेल एंटिटीज़ थी, उनको सबसे पहले खींचा, क्योंकि वो जो थी वो थोड़ी वीक थी अकॉर्डिंग टू जो प्रेत थे उनके मुकाबले।
हम्म।
अब उनको उतारा पहले तो क्रिया में जायफल में उनको उतारा, उनका फिर हवन किया ताकि हाथों हाथ वो चीज़ें ख़त्म हो जाएं पूरी तरीके से।
ओके।
फिर हवन किया, फिर उनको थोड़ा सा आराम पड़ा पहले दिन। दूसरे दिन जब मैंने क्रियाएं छेड़ी, वो जब प्रेत छेड़े तो उन तीन प्रेतों ने मिलकर तांडव मचा दिया पूरे घर में।
जब ये आप कह रहे हो कि दूसरे दिन तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो गई।
हाँ, दूसरे दिन उनकी तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो गई, क्योंकि वो जो हल्की चीज़ें थी वो तो आराम से निकल गई। अब जो दूसरी चीज़ है जो शरीर में घुसी पड़ी है, अगर आप किसी को किसी के घर से निकालोगे तो वो तो मारेगा ना, तोड़ फोड़ करेगा।
बिल्कुल।
वो बहुत ज़्यादा मतलब चीखने लग गई, चिल्लाने लग गई, दर्द हो रहा उनको, कष्ट हो रहा, बार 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 बेहोश हो जाएं। फिर उनको उठाऊं मैं, उनके कुछ पॉइंट्स होते हैं शरीर के, उनको दबा के उठाऊं, फिर बेहोश हो जाएं हर आधे पौने घंटे के गैप में। फिर दिक्कत हो उनको, आवाज़ें आएँ चीखने की, चुभे उनको कुछ शरीर में, जैसे सुई चुभा रहा हो कोई ऐसा लगे उनको, कोई काट रहा हो ऐसा शरीर में लगे, उनके शरीर में निशान आ रहे।
ओके।
तो इस तरीके की चीज़ें फिर मैंने उनको हटाया। अब उनको हटाने से पहले क्या किया मैंने, अब मुझे पता चला कि वो जो जो महिला प्रेत के अलावा जो तीन जो ताकतवर क्रिया में जो भेजे गए थे प्रेत, उनको बल जो मिल रहा था वो तांत्रिक क्रिया की वजह से मिल रहा था, क्योंकि पीछे से जो तांत्रिक बैठा हुआ था वो बल दे रहा था उनको, ताकत दे रहा था। तो मैं जितना उनको काटूं थोड़ी देर बाद वो वापस से प्रबल हो जाए, फिर उतारूं या फिर हल्का करूं फिर वो प्रबल हो जाए, तो मैं परेशान उस चीज़ से। अब मैंने उनको हटाने के लिए पहले तो वो सूक्ष्म पर्दा भेदा, जो मेरे गुरुजी ने मैंने आपको बताया था कि एक हमारे को चीज़ सिखाई थी कि कैसे भेदन किया जाता है सामने वाले के पर्दे का। अब मैंने वो भेदन किया, उसके बाद मैंने तांत्रिक देखा, अब उससे बात करूं, चीज़ें भेजूं, रोकने की कोशिश करूं, वो और ज़्यादा फैले जाए। अब मैंने आपको बताया था अभी कि मैं नॉर्मली नहीं करता कि किसी की क्रिया किसी पे उल्टी करके मारूं, लेकिन जब सामने वाला मान ही नहीं रहा, अपने तीन से चार बार, पहले तो तीन बार सामने वाले को छोड़ो, क्योंकि ये आपका धर्म बनता है, है ना।
हम्म।
कहते हैं ना भाई, एक मौका तो भगवान भी देता है किसी को, तो हम थोड़ा दो से तीन मौके देते हैं।
हम्म।
हम तीन बारी हमारे गुरुजी कहते हैं कि तीन बारी सामने वाले को छोड़ दो, चेतावनी देके। अगर तीसरी बार के अलावा चौथी बार अगर वह क्रिया कर रहा है तो फिर बेटा मरता हो तो मार दो, कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो घसीट लो पैर पकड़ के। तो फिर मैंने माँ बगलामुखी को याद करके उनका पहले हवन का सामान, क्योंकि वहाँ पे मैं लेके नहीं गया था बगलामुखी, क्योंकि मुझे लगा ही नहीं था कि इतनी प्रबल कोई चीज़ होगी कि मैं परेशान हो जाऊँगा। मैंने बगलामुखी का जो हवन सामग्री है, जो पूजन में विधि में जो सामान लगता है वो अरेंज करवाया। फिर तीसरे दिन माँ बगलामुखी का हवन किया। जब माँ बगलामुखी का हवन किया तीसरे दिन, तो वो तांत्रिक भयभीत हुआ और शांत हुआ कुछ समय के लिए।
और तीसरे दिन मैं उनका घर बगलामुखी हवन करने के बाद फिर वहाँ से मैंने प्रस्थान किया। अभी भी वो सारी चीज़ें ख़त्म नहीं करी थी मैंने,
ओके।
क्योंकि जो काम था, जो तंत्र था, वो टाइम टेकिंग था, जो प्रोसेस था।
और कितने टाइम से प्रॉब्लम थी उनको?
उनको जो दिक्कत थी शिवम भाई, मेरे हिसाब से जहाँ तक मेरे को याद है बारह से पंद्रह साल पुरानी दिक्कत थी।
जब भी आपने बताया था कि कोई भी चीज़ इतनी ईजिली बॉडी से नहीं निकलती अगर दो पाँच साल से एक्स्ट्रा रम गई हो तो।
बिल्कुल, वो क्रिया बारह से पंद्रह साल पुरानी नहीं थी, जो उनको एक्सट्रीम लेवल पे जो दिक्कतें होना शुरू हुई थी वो बारह साल पहले शुरू हुई थी। उनका फाइनेंशियल डाउन जाना लगातार दस से बारह साल से उनका फाइनेंशियल डाउन चल जा रहा था, ठीक है, फिजिकली प्रॉब्लम्स आ रही थी सबको। अब नॉर्मली जो इंसान होता है वो नेगेटिविटी, हम भी जो पर्सनली अगर हम बताएं कि अगर हमारी भी तबीयत ख़राब होती है कभी, हम भी फिजिकली बीमार होते हैं भाई, मौसम भी बदलता है, सौ तरीके की चीज़ें हैं, है ना। तो हम भी पहला थॉट ये नहीं लाते कि हमारे पे किसी ने तंत्र प्रयोग कर दिया। हम भी नॉर्मली जो सबसे पहले जो होता है वो कंसल्ट डॉक्टर को करते हैं, डॉक्टर से मिलते हैं, मेडिसिन लेते हैं, और उनको किसी को मेडिसिन में आराम ही ना आए। अच्छा, एक चीज़ ठीक हो गई शरीर की बीमारी, उसको दूसरी बीमारी बन गई, फिर उसका क्योर करवा दिया, उसको ऑपरेशन करवा दिया, तीसरी बीमारी बन गई, तीसरी बीमारी का ऐसे करके शरीर वो चीज़ें उनके शरीर को डैमेज कर जाती थी, खा रही थी अंदर से।
तो आप इसमें ये कह सकते हो कि जितने भी व्यूअर्स हमारा पॉडकास्ट देख रहे हैं, अगर कोई किसी को कोई बीमारी बैक टू बैक लग रही है या फिर एक बीमारी से ठीक होती दूसरी बीमारी लग रही है, दूसरी से ठीक होती तीसरी बीमारी लग रही है और घर में बहुत सारे लोग बीमार हो रहे हैं, उसका एक पर्सपेक्टिव ये भी हो सकता है घर में नेगेटिविटी हो।
बिल्कुल, उनको 95% नेगेटिविटी होगी। 95% केसेस में जो ऐसे केसेस हैं मैंने जो देखा है उनको नेगेटिविटी होती है मोस्ट ऑफ the times.
Okay.
तो उसको क्योर करा फिर। अब अपनी विधि मैंने कर दी, अपना काम कर दिया, उसके बीच में गैप तो रखना पड़ेगा ना मुझे। अगर मैं गैप ही नहीं रखूँगा, मैंने गर्मा गर्मी में कोई काम करा, कोई भी सर्जन है या डॉक्टर है, उसने क्या किया, उसने ऑपरेशन किया किसी का, व्यक्ति का, उसने उसकी जो बीमारी है या जैसे सपोज किसी को कैंसर है, उसने वो बॉडी पार्ट काट के वो कैंसर निकाल के बाहर छोड़ दिया, अब उसको सिल दिया जख्म को, अब उसको क्योर करना पड़ेगा, उसको टाइम तो लेना पड़ेगा ना, तभी तो पता चलेगा कि सामने जो पेशेंट है या जो जिसको दिक्कत है, जो रोगी है, उसको आराम है कि नहीं है।
हम्म।
अब मेरे को समय लेना था बीच में, तो मैं तीन दिन बाद उनके घर से मैंने प्रणाम करके उनको भाई आगे लेके मैंने प्रस्थान किया अपने स्थान पे। फिर उनको हफ्ता दो हफ्ता आराम रहा, फिर वापस तांत्रिक ने क्रियाएं कर दी।
लेकिन आपने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि आपने घर बाधित कर दिया था, फिर वो क्रिया वापस कैसे आई?
क्योंकि बाधित करना कुछ समय के लिए होता है ना।
ओके।
जब तक माँ बगलामुखी की जो ऊर्जा जो मैंने हवन किया था, वो वहाँ पे तीन से चार दिन हफ्ता भर के लिए वहाँ पे प्रचंड ऊर्जा थी।
हम्म।
और जो तांत्रिक है जिनने क्रिया करी है उनके घर पे, उसके पास उनके घर वालों की कुछ निजी चीज़ें थी, जैसे कि उनका कपड़ा, बाल या पैर की मिट्टी, इस तरीके की कुछ चीज़ें थी।
ओके। ओके।
वो बार बार उनके तत्व को लेके, जो उसमें उनकी स्मृति है, जो कपड़े में या उनकी मिट्टी में या उनके बाल में जो स्मृति है, उनकी जो ऊर्जा है, उसको लेके बार बार तंत्र कर रहा था। उनने फिर वापस किया। फिर मैंने इस बार, लेकिन मैं पूरी तैयारी से गया था, क्योंकि मुझे पता था कि सामने वाला लड़ाई के मूड में बैठा है।
तो तीसरी बारी में फिर आपको समझ में ऐसा कुछ था कि वन तंत्र, आपको लगा कि अब वन तंत्र का इस्तेमाल हो रहा है?
मुझे वो दूसरी बार में समझ में आया, क्योंकि पहले तो मैंने वो प्रेत हटा दिए।
ओके। जी।
अब जब प्रेत हटा दिए तो उसके शरीर में नाग की शक्ति जो थी वो हाजिरी भर रही थी।
मतलब वो रिएक्ट कर रहे थे नाक की तरह।
हाँ। नहीं, नाग की तरह रिएक्ट तो कर रहे थे, लेकिन मैं दृष्टि में जो देख पा रहा था वो तीन सांप थे।
ओके।
तो फिर मेरे मेरे पास एक माँ है, माँ मनसा, उनकी आराधना कर रखी हमने कुछ समय।
आपने लास्ट टाइम भी शायद बताया था पॉडकास्ट पे कि आपको दर्शन हुए थे।
हाँ, माँ मनसा के। तो उनसे बोला, फिर उनसे प्रार्थना करके वो नागों की चीज़ें, वो जो तंत्र खेल रखा था वन तंत्र का, तो उसको ख़त्म किया। फिर वो हटाने के बाद सारी चीज़ें क्योर की, उनको हील किया। और दूसरी बार मैं प्रॉपर बंधन लगा के आया उनके घर पे, जो परमानेंट बंधन होता है, मैं कवच दे के आया उनको, उनको रुद्राक्ष कवच दे के आया सबको धारण करने के लिए शरीर में। तो उनके बच्चे से लेके बड़े तक, बूढ़े तक सबको मैंने कवच प्रदान किए वहाँ पे। घर के लिए कवच प्रदान किए, उनकी गाड़ियाँ जो थी, कार जो थी उनकी, उनके लिए कवच प्रदान करें।
ओके।
क्योंकि ज़रूरी नहीं है ना जो करवाने वाला है, जो आपका बुरा चाह रहा है। अब एक तांत्रिक को तो मैंने चलो रोक दिया या हटा दिया उनकी तरफ से, लेकिन जो व्यक्ति आपका बुरा चाह रहा है वो दूसरा तांत्रिक भी ढूंढ सकता है।
हम्म।
ऐसा जो एक तांत्रिक को ढूंढ सकता है वो दूसरा भी ढूंढ सकता है।
बिल्कुल।
और पैसे की तो कमी है ही नहीं अगले पे, पता है ये तो बात हमारे को। जो एक को पैसे दे रहा है दूसरे को भी दे सकता है। उसके बाद फिर मैं उनके घर पे दूसरी बार पूरा बाधित करके आया, उन चीज़ों को जो तंत्र था, जो प्रेत थे, उनको काटा, हवन किए उनके नाम के, उनके नाम की क्रियाएं की, उनको प्रताड़ित किया, कई बार मार मार के निकाले हैं वो प्रेत मैंने, क्योंकि मान ही नहीं रहे थे।
तो ये जब आप किसी के ऊपर ये उपयोग को आप चाहे हीलिंग कह सकते हो या उतारा कह सकते हो, जैसे पुराने टाइम पे ना लोग उतारा ही बोलते थे, अब तो इसको मॉडिफाई करने के लिए या फिर डर के पर्सपेक्टिव से लोग हीलिंग का नाम, तो बॉडी पे सर रिएक्ट नहीं होता, मतलब जिसको हीलिंग हो रही है उसकी तो बॉडी पूरी तरीके से डैमेज हो जाती होगी।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, इसलिए तो उसको मंत्र जाप करने को बोले जाते हैं अंत में, क्योंकि मंत्र जाप जो है वो अंदर से उसको हील कर देता है धीरे धीरे।
ओके।
मैं जल जागृत करके उसको पीने के लिए दे के आया, विभूति दी उनको नहाने के लिए, है ना, कवच डाले उनके गले में, कई चीज़ें ऐसी की ताकि वो क्योर हो जाएं धीरे धीरे करके। फिर मैं गया उनके पास, मेरे को महीना भर उनकी कोई खबर नहीं आई कि वो बीमार हैं।
ओके।
ठीक है, तो महीने भर बाद फिर मैंने उनसे कनेक्ट किया कि अपनी टीम को बोला कि बेटे वो जिनका काम किया था बहन जी का, हरियाणा वाली, मैंने उनसे एक बार कनेक्ट करो, उनसे पूछो कि कैसी तबीयत है, कि कहीं पता चले कि भाई वो बोल ही नहीं रही है ना, कि कोई ऐसी मिस हैपनिंग ना होगी हो घर में, है ना।
हम्म।
पर हुआ नहीं, देवी का शुक्र था, माता मसानी का, माँ बगलामुखी माई का, माँ मनसा की कृपा रही हमारे पे कि उनको दिक्कत नहीं हुई। तो महीने भर बाद मैंने शिवम भाई वापस से विजिट किया उनके घर पे, क्योंकि मेरे को अपनी दिल की तसल्ली पूरी तरीके से करनी थी।
तो चिराग भाई, अभी आपने थोड़े टाइम पहले बताया कि आपने माता मंशा के आशीर्वाद से वो वाला केस सॉल्व किया, नाग की आत्मा जो शरीर में थी।
जी। जी।
तो आपने कुछ टाइम पहले बताया था, जो लास्ट पॉडकास्ट था, कि थर्ड आई में आपको एक एक्सपीरियंस हुआ जिसके अंदर आपको माता मंशा के दर्शन हुए।
हाँ।
तो आप इसको कोरिलेट करोगे कि हो सकता है कि माई ने दर्शन कुछ टाइम पहले इसलिए दिया हो क्योंकि उनको पता था कि आने वाले समय में आप उनका आशीर्वाद से काम कर पाओगे उनके।
जी बिल्कुल हो सकता है ऐसा कि माई को पता हो कि भाई आगे जाके मेरे बच्चे को आवश्यकता पड़ेगी मेरी ऊर्जा की, या इस तरीके से कई चीज़ें उसके आड़े आएंगी नागों से जुड़ी हुई, तो मेरे को जाना चाहिए उसको आशीर्वाद रूप में, आशीर्वाद देने या कार्य के लिए। तो मैं बिल्कुल उस चीज़ से कनेक्ट करना चाहूँगा कि देव तो देव है जी। हमारे को कई बार क्या होता है कि कोई नई शक्ति मिलती है तो उसका अर्थ हर बार ये नहीं होता कि हमारा स्तर बढ़ा या हमारा हमारी इच्छा थी। कई बार वो क्या होता है कि ईष्ट की जो कृपा होती है वो इतनी होती है साधक पे कि उनको पता होता है कि आगे जाके दो महीने, महीने भर बाद, साल भर बाद इसके पास एक प्रचंड केस या प्रचंड कोई क्रिया आने वाली है जिससे कि निपटने के लिए या जिसका सम, समाधान करने के लिए इसको इन देव की या इनकी ऊर्जा की जरूरत पड़ेगी। तो कई बार कई चीज़ें इसलिए भी आती हैं क्योंकि उनसे जुड़ी हुई कोई ना कोई तंत्र की चीज़ या किसी प्रकार की दिक्कत आने वाली होती है हमारे पे। तो इस चीज़ से मैं ज़रूर कनेक्ट करूँगा क्योंकि ये मेरे साथ बहुत बार हो चुका है पहले।
तो आप लास्ट टाइम जब खुद की तसल्ली के लिए उस घर में वापस गए तो फाइनली क्या रिजल्ट रहा?
मैं अपनी दिल की तसल्ली के लिए वहाँ पे गया। अब मैंने सारी चीज़ें बाधित तो कर ही दी थी खैर। फिर मैं सबको कवच दिए, कवच देने के बाद उनके बंधन करे और तीन दिन फिर वहाँ पे रुक के मैंने उनको हील किया। हील करने का आप कनेक्ट मुझसे ये बात से कर सकते हैं कि मैंने क्या किया कि वो जो व्यक्ति थे, जो वो बहन जी थे और उनके घर में जिनको भी दिक्कत थी, उनकी नेगेटिविटी तो मैंने निकाल दी, लेकिन वो जो जगह बनी हुई है शरीर में नेगेटिविटी बैठने की, जो जख्म बने हुए हैं और उन्होंने जो वो जो मंत्र जप रहे हैं उससे बहुत धीरे आराम पड़ेगा उनको, पर जो मैंने जप रखा, मैंने कई सालों से जपे हैं ये मंत्र, तो मेरी हीलिंग जो एनर्जीज हैं वो थोड़ी ज़्यादा एक्टिव है।
हम्म।
तो मैंने उसके बाद उनको तीन दिन के लिए सिर्फ हील किया ताकि उनके शारीरिक दर्द और कष्ट बिल्कुल समाप्त हो जाएं। तो वो मैं तीन दिन उनकी हीलिंग करके आया आराम से बैठ के, हवन वगैरह पूजन वगैरह मैंने कुछ किया नहीं उसके बाद, क्योंकि उस चीज़ की आवश्यकता नहीं थी।
तो फाइनली केस क्लोज हो गया।
हाँ, फाइनली वो केस समाप्त हुआ बड़ी मुश्किलों से। माइयों की कृपा रही, देव की कृपा रही, ईष्ट व गुरु की कृपा रही कि हमने जो भी थोड़ा बहुत जो भी देव से प्राप्त हुआ उसके प्रयोग से या ज्ञान से उनको ठीक कर पाए बहन जी को। अब वो ठीक है, मेरे हिसाब से तीन से चार महीने हो चुके हैं उनका केस हुए। तो ये मेरा अभी तक जो था कि दृष्टि में भी हर चीज़ नहीं आती है हर बार, कई चीज़ कई लोग जो होते हैं वो नेगेटिव ले जाते हैं इनको। कई बार कहते हैं चिराग भाई आपने ये तो बताया ही नहीं हमें। भाई मैं भगवान थोड़ी हूँ, मैं देवाधिदेव Mahadev थोड़ी हूँ, त्रिकालदर्शी जिसको सब कुछ ज्ञात हो, है ना। तो मैं मेरी भी कोई सीमा है कार्य की दृष्टि की भी, हर चीज़ की सीमा होती है, हर साधक की सीमा होती है। हमारे से भी बहुत अच्छे अच्छे साधक बैठे हैं धरती पर, हम सब उनको नमन करते हुए उनसे प्रार्थना करते हैं कि भैया हमें भी अगर कभी आवश्यकता पड़े तो सूक्ष्म रूप से स्वप्न के माध्यम से या किसी भी तरीके से हमारे को अपना सूक्ष्म ज्ञान व अपना आशीर्वाद प्रदान करें, ताकि हम जन कल्याण में आगे और कार्यरत हो पाएँ व इसी प्रकार से और बहन जियों को भी ठीक कर पाएँ। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही।
Amazing.
जय श्री महाकाल।
So guys, this is the most amazing Chirag Lahot as usual. Um, आपको केस के बारे में सुन के I know काफ़ी कुछ सीखने को मिला हुआ कि Black magic का और इन सब चीज़ों का यूज़ करके कितने हॉरिफाइंग तरीके से कोई अघोरी, कोई तांत्रिक, कोई भी गलत पर्सनालिटी इन चीज़ों को यूज़ करके किसी को डैमेज करती है। I know हमारे काफ़ी सारे व्यूअर्स ऑलरेडी परेशान होंगे या फिर हो सकता है उनकी लाइफ में ऐसा कुछ हो रहा हो, तो अगर चिराग लाहौत जी या कोई भी तरह की पर्सनालिटी जो मेरे पॉडकास्ट पे आते हैं अगर आपकी हेल्प कर सकते हैं तो गाइज़ आपको स्क्रीन पे कॉन्टैक्ट नंबर शो हो रहा होगा। ये वाला कॉन्टैक्ट नंबर मेरे ही एक टीम मेंबर का है। उसके अलावा आपको इस वाले पॉडकास्ट में चिराग लाहौत की टीम का एक नंबर शो हो रहा होगा, उस पर मैं लिख दूंगा कि चिराग लाहौत का गेस्ट चिराग लाहौत का नंबर है, आप इनसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और अगर और किसी पर्सनालिटी से आप कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो आपको उसके अलावा एक लेफ्ट हैंड साइड को एक और नंबर शो हो रहा होगा, वो वाला नंबर मेरे ही एक टीम मेंबर का है।
आप उस पर प्लीज़ कॉन्टैक्ट कीजिए। अगर कोई कॉल्स पिक नहीं करता है तो गाइस डोंट गेट पैनिक, आप प्लीज़ व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि डेली बेसिस पे काफ़ी सारे कॉल्स आते हैं। टीम मेंबर के लिए पॉसिबल नहीं होता कि हर कॉल को ऑन टाइम उठा के आपको आंसर कर पाए। अगर आप ज़्यादा परेशान हैं तो आप, अ, व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज या फिर मैसेज करके छोड़ दीजिए। जितनी जल्दी पॉसिबल हो पाएगा मैं पर्सनली या फिर मेरी टीम आपको कॉन्टैक्ट करेगी। और आप जिन भी तरह की पर्सनालिटी से खुद को हील करवाना चाहते हैं, चाहे वो रिलेटेड टू एस्ट्रोलॉजी हो, न्यूमरोलॉजी हो, रेकी हीलिंग हो, नेगेटिविटी हीलिंग हो, या फिर कोई भी तरह की हेल्प मैं अगर कर पाऊँगा तो मैं ट्राई करूँगा। जब तक के लिए guys, if you love this video please like this video and don't forget to subscribe this channel. जब तक के लिए keep loving, keep watching. This is Shivam Agarwal, thank you so much guys.